दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों ब्रिटेन ऑस्ट्रेलिया चुनाव से कितना अलग है भारत का एग्जिट पोल।
अमेरिका।
जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 के लिए वोटिंग संपन्न हो चुकी है और अब नतीजा आना बाकी है। चुनाव के बाद एग्जिट पोल नतीजे जारी हो चुके हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि बीजेपी गठबंधन को भारी बहुमत मिलने जा रहा है। हालांकि एग्जिट पोल के नतीजे जिन पार्टियों के लिए मुफीद नहीं है, उनके अब नेता विभिन्न देशों के एग्जिट पोल की असफलता के बारे में बात कर रहे हैं। उनके मुताबिक 2016 में अमेरिका में एग्जिट पोल के नतीजे साबित नहीं हुए थे। 2016 में यूरोपीय संघ में अलग होने के कारण मुद्दे पर ब्रिटेन में जनमत संग्रह को लेकर के लगाए गए अनुमान भी गलत निकले थे। इसी तरीके के पिछले ही शनिवार को ऑस्ट्रेलिया संसदीय चुनाव के नतीजों में भी एग्जिट पोल धता दे दिया था। लेकिन इस अलग-अलग देशों से चुनाव और अनुमान क्या भारत के चुनाव को लेकर के जारी एग्जिट पोल की तरह है? आपको बता दें, India Today data international unit ने इन तीन चुनाव की पड़ताल की है और पाया है कि ब्रिटेन को छोड़कर के अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के चुनाव का तरीका भारतीय चुनाव से एकदम अलग है। भारत में चुनाव का तरीका इन देशों के चुनाव से तरीकों से बिल्कुल भी नहीं मिलता। दूसरा, इन दोनों देशों के ओपिनियन पोल और नतीजे दिखाते हैं कि प्रतियोगियों के बेहद कड़ा मुकाबला था, जहां भविष्यवाणी या अनुमान की गुंजाइश बेहद कम होती है। आपको बता दें कि भारत में ऐसा नहीं है जहां अनुमान की गुंजाइश बची हो। डाटा इंटरनेशनल यूनिट ने इन तीन देशों में एग्जिट पोल के आंकड़ों की पड़ताल में पाया है कि जहां भारत के सभी एग्जिट पोल एक ही दिशा में अनुमान व्यक्त कर रहे हैं, वहीं अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के चुनाव में बेहद करीबी मुकाबला था, जिसका अनुमान काफी मुश्किल था। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि 2016 में अमेरिकी आम चुनाव में ज्यादातर ओपिनियन पोल के नतीजे ट्रंप और हिलेरी क्लिंटन के बीच पॉपुलर वोटों के बीच बहुत कम अंतर का अनुमान लगाया था। एग्जिट पोल को लेकर के भारत में क्या नतीजे हो सकते हैं, इसके लिए डीआईयू ने देश के बड़े चुनावी जानकारों से बात की है और जो इस मुद्दे पर बटे हुए हैं। सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च के फेलो वर्मा ने बताया है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तुलना करना सेब और संतरे के बीच तुलना करना जैसा है। वर्मा कहते हैं कि जब करीबी मुकाबला होता है तो नतीजे गलत हो सकते हैं। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के इस चुनाव इसके उदाहरण है, लेकिन भारत की स्थिति अलग है। ऐतिहासिक तौर पर भारत में सही विजेता का ऐलान कर दिया जाता है और इस बार भी बीजेपी के नेतृत्व में गठबंधन आगे है। आपको बता दें कि पूर्व चुनावी जानकार और अब बीजेपी प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव ने भी मानते हैं कि एग्जिट पोल में गड़बड़ी की संभावना रहती है।
जब बहुत करीबी मुकाबला होता है। 2019 में बहुत सारे पोल एनडीए को अपने विरोधियों को मीलों आगे दिखा रहे हैं। इस तरीके के लीड साफ इशारा करती है कि पब्लिक का मूड क्या है, इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। वहीं सीपीआर के एक और जानकार नीलांजन सरकार का मानना है कि ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन की तरह भारत में स्थिति हो सकती है और 23 मई को नतीजे बदल सकते हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि आज तक एक्सिस माइंडस इंडिया ने अब तक पंचानवे फीसदी एग्जिट पोल सही बताया है और अब यह नतीजा 23 मई को आने वाला है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है टिकटॉक के फेमस युवक को दिल्ली में गोली मारकर के हत्या, सीसीटीवी में कैद हुआ शूटर। जी हां दोस्तों, राजधानी दिल्ली के नजफगढ़ इलाके में 24 साल का एक लड़का को गोली मारकर की हत्या कर दी गई है। बदमाशों ने युवक को एक के बाद पांच गोली मारी। मारने वाला युवक का नाम मोहित है। मोहित एक टिकटॉक सेलिब्रिटी थे। इस ऐप पर मोहित के लाखों फॉलोअर हैं। हत्या करने के बाद बदमाश फरार हो गया है, लेकिन ये सभी सीसीटीवी में कैद हो चुके हैं। शुरुआती जांच के बाद पुलिस को पता चला है कि मोहित को मारने वाले लोग बाइक से थे। आरोपी भागते हुए पुलिस को एक फुटेज मिल चुकी है, जिससे जरिए पुलिस आरोपियों को पहुंचने में जुटी है। साथ ही इस हत्या के पीछे मकसद क्या है ये पता लगाने में जुटी है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर अपने वीडियो को छा जाने वाला एक नौजवान ही मंगलवार की शाम बदमाशों की गोली मारकर के हत्या कर दी गई। मोहित का ये युवक बहादुरगढ़ इलाके में रहने वाला था। मंगलवार को दिल्ली के नजफगढ़ इलाके में अपने एक जानकार की दुकानदार पर बैठा था और तभी तीन बदमाश ने दुकान के अंदर में घुसकर के मोहित के करीब आधा दर्जन गोली से छलनी कर दिया। गोली की आवाज सुनकर इलाके में दहशत फैल गई। जब तक लोग इकट्ठा होते हेलमेट लगा करके ये बदमाश संकरी गलियों से फरार हो गए। इससे दो युवक को चेहरे छुपाने के लिए हेलमेट लगा हुए थे और एक चेहरा साफ दिखाई दे रहा था। पुलिस के मुताबिक मृतक मोहित बहादुरगढ़ का रहने वाला था और नजफगढ़ इलाके में एक जिम में एक्सरसाइज करने के लिए आया था। मंगलवार की शाम को बहादुरगढ़ से नजफगढ़ आया और एक रिश्तेदार से मिलकर के फोटो की उस दुकान पर अपने दोस्त को मिलने वाला था। तभी बदमाशों ने इस वारदात को अंजाम दे दिया। फिलहाल पुलिस मामले में जुटी हुई है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, भारत में एग्जिट पोल से पाकिस्तान में मचा हाहाकार, बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा सर्च किए गए मोदी। जी हां दोस्तों, भारत में नरेंद्र मोदी की संभावित विजय का खुमार है, लेकिन पाकिस्तान को एग्जिट पोल के बाद से ही बुखार है। दिल्ली में कल नरेंद्र मोदी की डिनर पार्टी हुई थी और 23 मई को प्रचंड विजय की उम्मीद के साथ मोदी ने सभी सहयोगियों इन डिनर पार्टी में शामिल हुए थे, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत और उसके सरपरस्त आतंकवादियों के नींद हराम हो गई है। एग्जिट पोल के बाद से सरहद पर मोदी के 400 पार के सैकड़ों से हाहाकार मच गया है। 19 मई को जब से एग्जिट पोल सामने आए हैं तभी से पाकिस्तान के टीवी चैनलों पर बहस का दौर चल गया है। पाकिस्तान के कथित जानकारों, रिटायर्ड फौजियों और टीवी चैनलों के एंकरों का केंद्र बिंदु एक ही सवाल पर अटक गया है कि अब पाकिस्तान का क्या होगा। पाकिस्तान में मोदी सरकार की वापसी का खौफ किस कदर है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि 19 मई यानी जिस दिन एग्जिट पोल के नतीजे आए थे उस दिन गूगल ट्रेंड में नरेंद्र मोदी की हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा सर्च पाकिस्तान में किया गया था। 19 मई के बाद से गूगल पर पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी को खोज रहे हैं। यानी 23 मई का जिस तरीके से इंतजार हिंदुस्तान में है, उसी तरीके से पाकिस्तान इस तारीख के खौफ में मरे जा रहा है। पाकिस्तान के एक कोने से दूसरे कोने तक सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी की सर्च है। गूगल ट्रेंड के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गूगल के सबसे ज्यादा 100% बलूचिस्तान में सर्च किया गया। बलूचिस्तान वो इलाका है जहां पाकिस्तान ने जबरन कब्जा कर रखा है। पाकिस्तानी फौज के जुल्मों के निशाने पर यहां घर की दीवारों पर चप्पा है। वहीं यह बात करें कि एग्जिट पोल में मोदी सरकार की वापसी के इशारे से बलूचिस्तान में खुशी की लहर है, वहीं पाकिस्तान के बाकी हिस्सों में खौफ परस्त है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है रफाल मामला, सुप्रीम कोर्ट से अपील सील कवर से झूठी जानकारी देने वाले अधिकारियों के खिलाफ हो कार्रवाई। जी हां दोस्तों, रफाल मामले का विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। इस मामले में याचिकाकर्ताओं यशवंत सिन्हा, अरुण शौरी और प्रशांत भूषण ने पुनर्याचिका पर लिखित दलीलें सुप्रीम कोर्ट को दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने आग्रह किया है कि भारत सरकार के ऐसे अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करे जिन्होंने सील कवर से सुप्रीम कोर्ट की झूठी जानकारी सौंपी थी। उन्होंने पुराने फैसले को वापस लेने का आह्वान किया है क्योंकि सरकार ने अदालत से सामग्री और प्रासंगिक जानकारी को छिपाने, छिपाया था और न्यायालय से आए धोखाधड़ी के आधार पर यह फैसला लिया गया था। रिकॉर्ड पर मौजूद सामग्री के आधार पर उन्होंने अदालत में आग्रह किया था कि वे 4 अक्टूबर 2018 को यह शिकायत करके सीबीआई जांच करने के निर्देश दे दिए गए थे, जिस पर सीबीआई ने अब तक कोई कार्रवाई नहीं किया है। दरअसल पुनर्याचिका पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले सुरक्षित रखते हुए सभी पक्षकारों को 2 हफ्ते से लिखित दलीलें दाखिल करने को कहा गया था। इससे पहले रफाल डील के रिव्यू पिटीशन दायर करने वाले याचिकाकर्ता केंद्र में जवाब पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना हलफनामा दायर किया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, इंडोनेशिया में चुनाव के बाद भड़की हिंसा, हजारों प्रदर्शनकारी गिरफ्तार। जी हां दोस्तों, इंडोनेशिया में राष्ट्रपति चुनाव में शिकस्त हुए उम्मीदवार के समर्थन राजधानी जकार्ता में सुरक्षा बलों में भिड़ गए और उन्होंने पुलिस की एक इमारत और गाड़ी में आग लगा दी। राष्ट्रीय पुलिस प्रवक्ता डीडी प्रत्योशी ने बताया है कि प्रदर्शनकारी मंगलवार रात हिंसक हो गए और हिंसा रात भर हुई। बुधवार को हजारों लोगों को हिरासत में ले लिया गया है। कोम्पटान टीवी ने दिखाया है कि प्रदर्शनकारी पथराव कर रहे हैं। अर्धसैनिक पुलिस ने इमारत में आग लगा दी और शहर के मध्य इलाके सैकड़ों दंगा पुलिस तैनात है। इंडोनेशिया में चुनाव आयोग ने मंगलवार को कहा था कि राष्ट्रपति जोको विडोडो ने 17 अप्रैल को चुनाव में जीत हासिल की थी। वह दूसरे कार्यकाल के लिए 55.5 फीसदी मतों के साथ निर्वाचित हुए हैं और उसे प्रतिद्वंदी पूर्व जनरल प्रबोवो सुबियांतो को चुनाव नतीजे मानने से इनकार कर दिया और खुद को विजेता घोषित कर दिया। उनकी योजना चुनाव को संवैधानिक अदालत में चुनौती देने की है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, टिकटॉक बनाने वाली बाइडेंस ने भारत में नियुक्त किए नए मोनेटाइजेशन हेड। जी हां दोस्तों, टिकटॉक और हेलो जैसे प्लेटफॉर्म भारत के अलावा कई देशों में काफी पॉपुलर है। खास करके टिकटॉक यंगस्टर के बीच एक जानी मानी मोबाइल ऐप है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये दोनों ऐप एक ही कंपनी की है? इस ऐप को बाइडेंस टेक्नोलॉजी ने बनाया है और यह एक चाइनीज ऐप है जिसका हेड क्वार्टर बीजिंग में है। हाल ही में एक कंपनी ने भारत के अपने मोनेटाइजेशन प्लेटफॉर्म के लिए नए हेड समीर सिंह को नियुक्त किया है। समीर इससे पहले साउथ एशिया ग्रुप के सीईओ थे और यह एक एडवांटेज कंपनी है।
समीर सिंह ने नए हेड बनाने के बाद ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि कंपनी को भारत में अपना बिजनेस तेजी से बढ़ाया जा सकता है। यह भी है कि कंपनी भारत में जल्द म्यूजिक सर्विस भी शुरू करने पर विचार कर रही है, जो सीधे अमेजॉन और स्पॉटिफाई को टक्कर देगी। कुछ समय पहले मद्रास हाईकोर्ट ने टिकटॉक पर बैन लगा दिया था, जिसकी वजह से कंपनी को लगभग रोज पांच लाख डॉलर का नुकसान हो रहा था। भारत में इसकी यूजर संख्या पर नजर डालें तो यह तकरीबन तीस करोड़ से भी ज्यादा है। अब यह देखना होगा कि समीर सिंह के आने के बाद कंपनी भारत में अपना कितना पैर पसार पाती है।